Students, find the LCM and SCF and verify that LCM into SCF is equal to product of two numbers. तो इन दोनों का LCM और SCF निकलना है. पहले हम 198 को factorize कर लेंगी, इसको पावर में लिख देंगी. फिर 144 को factorize कर लेंगे, 2 को पावर में लिख देंगे, 3 को भी पावर में लिख देंगे. अब इन दोनों का LCM क्या होगा? इसमें 2 है और इसमें 2 to the power 4. तो इन दोनों में से LCM के लिए क्या लेंगे? 2 to the power 4. मैक्सिमम जो होगा वो लेंगे. तो इन दोनों के लिए, इन दोनों का LCM के लिए क्या लेंगे? 2 to the power 4. फिर इसमें 3A square है, इसमें भी 3A square है. तो दोनों से क्या आ जाएगा? LCM के लिए 3A square. फिर 11 इसमें है, बट इसमें नहीं है. तो uncommon भी आता है LCM के लिए. तो 11 भी ले लेंगे. इसको multiply करेंगे, इतना आता है. तो इन दोनों का LCM आ दिया. अब हम इन दोनों का SCF निकालेंगे. तो SCF के लिए क्या सब लेंगे? इसमें 2 है और इसमें 2 to the power 4. तो इन दोनों में जो minimum होगा, उसको लेंगे. तो minimum 2 है. तो इन दोनों का SCF के लिए क्या लेंगे? 2. फिर इसमें 3A square, इसमें 3A square. तो 3A square दोनों में है. तो फिर SCF के लिए क्या लेंगे? 3A square. Finally, इन दोनों का SCF के लिए क्या सब लेंगे? 2 और 3A square. अब हम verify करेंगे, तो LCM into SCF निकालेंगे, तो LCM और SCF को multiply करेंगे, इतना आता है, फिर product of two numbers निकालेंगे, दोनों नमबर जो दिया हुआ है, उसको multiply करेंगे, इतना आता है, अब दोखो LCM into SCF जितना आया, और product of two numbers जितना आया, दोनों equal है, तो LCM into SCF is equal to product of two numbers, verify, okay, okay, thank you.